हलो बच्चों कैसे हो आप लोग सभी, I hope आप लोग सभी अच्छा होंगे तो मैं यूनों सर आज लेकर आया हूँ क्लास 10 के लिए एक special वीडियो बच्चों जहाँ पर मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो चैप्टर नमबर 12 है, Electricity उसके very important बच्चों के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ जो कि आपके numerical को solve करने के लिए बहुत important डॉल को लेकरने वाले है साथ ही बच्चों इस वीडियो के अंदर में आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरीके से इन formula को हम use करेंगे और क्या इन physical quantity की unit होती है, तो बच्चों इस वीडियो को आप लोगो end तक देखना है यकिनां बच्चों ये वीडियो आपके लिए बहुत helpful रहने वाले हैं, तो चलिए बिना delay करते हम चाहिए तो बच्चों हम formula discuss करेंगे, सबसे पहले कुछ important बच्चों physical quantity की symbols है जो हमको ध्यान रखने है जैसे कि electric current के लिए मैं symbol use करने वाला हूँ, और charge के लिए बच्चों symbol use करेंगा Q और T time के लिए हम use करेंगे V बच्चों सो करेंगा मैं voltage या भी potential difference को सो करने के लिए, W यूज करेंगे बच्चों work के लिए डिइस्टेंस के लिए R यूज करेंगे, equivalent resistance यानि total resistance के लिए हम यूज करेंगे R equivalent, resistivity को सो करने के लिए row यूज करेंगे, length के लिए L, area के लिए A, power के लिए P, heat energy के लिए यू यहां पर इस cross-sectional area से T time में कोई Q charge प्लो करता है ऐसे मचोगर आपको find करने के लिए काज है कि electric current find कीज़े तो आप simple formula use कर सकते हो I is equal to Q upon T okay formula number second की बात करूँ मैं अगर तो suppose that कि यह कोई conductor wire है यहां पर Q terminal है terminal A and terminal B और terminal A से अगर Q charge को terminal B तक ले जाने पर आपको W work done करना होता है और V find करना है तो MCM use करेंगे W upon Q okay formula number third की बात करूँ मैं तो suppose that कि register R है जहां पर I current flow कर रहा है और यह जांब को बच्छो A terminal A और terminal B के पीच में अगर आपको potential difference यानि कि voltage V अगर आपको find करना हो तो हम ong slow से find कर सकते बच्छो जहां आपर formula बनता है वी इस पर आई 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 रहा है और इस वायर की लेंथ है बच्छो एल लेंथ है और ऐसे में बच्छो अगर find करना है register R तो इक पर होता है बच्छो रो यानिकि रिजिस्टिविटी एल अपोन बच्छो ध्यानर कि L यहांपर लेंथ है अगर रिजिट्विटी पाइंड करने है तो आगर आपर simple cross multiply करके R into A upon L भी याँपर use कर सकते हो इससे simple रिजिट्विटी पाइंड कर सकते हो अब बच्छो बात करें यहांपर formula number 5 के जहांपर हम बात करते हैं combination की R equivalent करना है और यहां पर कुछ register बच्छों register R1, R2, R3 इन दिनों को हम बच्छों हमने series combination इसको connect किया है और इसे हम बच्छों को find करने के क्लिए कि terminal A and terminal B के भीच में आपर R equivalent यानि कि total resistance find कीजिए तो बच्छों हम formula यूज करते हैं R equivalent digital to R1 plus R2 plus R3 and so on बच्छों और बच्छों कुछ register है जिनको हमने connect करते हैं parallel combination यानि कि register R1, R2 और R3 यह थी register बच्छों तीनों को हमने terminal A और terminal B के भीच में बच्छों हमने इसको parallel combination किया है ऐसा बच्छों अगर आपको find किया रहने के एक आजा है 2 plus 1 upon R3 अगर और भी register होते हैं कि हम उसके लेंगे 1 upon R4 और R5 okay formula no 5th very important बच्छों यह भी हमाएं लिए कि suppose that कि यह कोई wire है जहां पर बच्छों potential difference आपको given है voltage B given है और terminal A और terminal B के बीच में बच्छों आपको यह भी मालूम है कि अगर I बच्छों पाउर फाइंड करना है तो simple formula यूज़ करेंगे बहुत इंप्रटेंट बच्छों ध्यां रखेगा ओके आप चाहओ तो यहां पर आई की चेकर होए V upon R यानि की V square upon R put करके और R से multiply करके आप अगें formula चेंज कर सकते हो R को R से cancel out करके V square upon R बच्छों यह एक नया formula बन क्या था तो बच्छों देखा रहे हैं हमने case है power के आपर हमने 3 important formulas हमने आप पाइंट आट के लिए formula 1, 2 and last one P is equal to V square upon R important द्यान रखना लोगों को okay formula number 60 बात करें तो अगे बच्छों यहां पर यहां पर कोई wire है जहां पर register R गिवन है और यहां पर current I flow करता है T time के लिए flow करता है SMM heat energy produce होती है तो बताएं टर्मिलर A और B की विजिन कितनी heat produce हो रही होगी यहां पर heat energy होती है I square के proportional R के proportional TK directly proportional होती है ठीक है ज्यान रखोगी आप लोग चलिए अब देखो बच्छों अगर कोई register R है और वहां पर potential difference V given है Terminal A और Terminal B की बीच में और कोई Q charge में बच्छों flow कर रहा है ऐसा हमें आपको find करना हो heat energy फाइंड़ा जाहर में इसमें numerical भी है तो direct formula यूज कर सकते हो है फिर हम उसको multiply करेंगे power से बचो यहां पर each appliance के इतना power उसको use करें और direct ना बच्छों यहां पर unit यूज करेंगे power क्लोवार्ट में करेंगे अगर नहीं given अगर पावर वार्ट में given है तो हम thousand से यहां पर divide करेंगे और divide करके बच्छे हम इसको convert करेंगे किलोवार्ट में और time hour से multiply करेंगे अगर days given है तो हम d से भी multiply करेंगे अब इसके बार ना बच्छों यहां पर लास्ट है यहां पर फॉर्मला को बताता है कि जो electrical energy करेंगे हम बात करें ना बच्छों इसकी unit होती है किलोवाट और यहां रखना यह commercial unit है किलोवाट और आप चाहुत बच्छों इसको equal to one unit भी ले सकते हो जो करों में यूनिट करते हैं वो वन किलोवाट और की होती है इसको आप जूल में भी convert कर सकते हो 3.6 into 10 to the power 6 Joule बच्छों यह ध्यान रखना very important अब देखो बच्छों यूनिट की हम बात करें तो यूनिट यूनिट्र में रखना करते हैं यहां पर तो सबसे पativo बात करते हैंUAं इसकी होस हि को वर, hope, energy, वह कोई बीन इनरजी तो उसका उनित होती है रिस्टेंस के बाद करें तो और स्पेसिफिक रिस्टेंस की अनुमना की अगर हम रिस्टिविटी बात करें यह होती है वह अगर हो ऑँचों थक्छों करें यहां होती है कोई बद्सक्रावर की बच्छों करें आप लेक्रिक अपर किलोवाइट और अब यह जो कि आलेक्रिकल आपको और आपको प्रसंद आई तो जरूरु इस वीडियो को आप लोग लाइक कीजिए और आपके जो फ्रेंड उनके साथ मास्यार कीजिए ताकि वह भी इस वीडियो का बेने पी उड़ा सके, तो बच्चा आज की वीडियो में इतना है करते हैं, बागी मिलते हैं नेक्ट वीडियो में, ओके बाई बाई एंड टेक केर,